Hello and welcome my YouTube channel और आप हैं Husain Sir के साथ। गाइज ये हमारी फोटोशॉप की ट्रेनिंग सीरीज चल रही है और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Edit Menu. ये Edit Menu का फर्स्ट ट्यूटोरियल है, तो चलिए शुरू करते हैं। Welcome back. तो गाइज देखिए, Edit Menu स्टार्ट करने से पहले फाइल मेन्यू में भी दो तीन ऑप्शन रह गए थे, उनको भी हम देख लेते हैं। तो चलिए हम देखते हैं। फाइल मेन्यू में सबसे पहले तो ये ऑप्शन हमारा रह गया था फाइल इंफॉर्मेशन। तो देखिए फाइल इंफॉर्मेशन क्या होता है, कोई भी फोटो जब हम अपना बनाते हैं या उसको आउटपुट देते हैं जेपीजी में या किसी भी फॉर्मेट में, तो उसकी एक इंफॉर्मेशन होती है। वो इंफॉर्मेशन हम फोटोशॉप के अंदर फिल कर सकते हैं। अगर वो इंफॉर्मेशन हमने फिल कर दी तो उसके बाद वो फोटो जिस पर हमने इंफॉर्मेशन डाली है वो फोटो किसी भी वेबसाइट में अगर वो लगाया जाएगा या कहीं इंटरनेट पर उसको डाला जाएगा तो वो उसकी इंफॉर्मेशन से उसको सर्च किया जा सकता है, वो रैंक में आ सकता है। उसका एक तरह का आप एसईओ समझ लीजिए कि ये हम एसईओ कर रहे हैं फोटो का। तो देखिए फोटो में बहुत सारी इंफॉर्मेशन होती है, जैसे कि बेसिक इंफॉर्मेशन यहाँ पर है, डॉक्यूमेंट टाइटल, आपने डॉक्यूमेंट का टाइटल क्या है, आपके ऑथर कौन है, ऑथर टाइटल क्या है, यहाँ पर बहुत सारी चीजें आप डाल सकते हैं। इसके अलावा देखो कैमरे से जो इन्फॉर्मेशन आती है वो यहाँ पर मिल जाती है। इसके अलावा ओरिजिन, ओरिजिन में आपको डेट क्रिएटेड, कौन सी डेट में आपने क्रिएट किया, सिटी, स्टेट, कंट्री, तो सारी चीजें इसमें डाल सकते हैं। इसके अलावा देखिए आईपीटीसी है, और आईपीटीसी क्या है, देखिए इंटरनेशनल प्रेस टेलीकम्युनिकेशन काउंसिल। ये क्या होता है, ये इंटरनेशनल एक सिस्टम है, उसके लिए ये इंफॉर्मेशन यहाँ पर डाली जाती है कि आप इंटरनेशनली इस फोटो को किस तरह से शो कराना चाहते हैं। इसमें कॉपीराइट सिस्टम भी होता है कि कॉपीराइट आप देख सकते हैं, आईपीटीसी एक्सटेंशन है, यहाँ पर आप अपना कॉपीराइट की पूरी इंफॉर्मेशन, डिस्क्रिप्शन, बहुत सारी चीज़ें आप यहाँ पर डाल सकते हैं। तो देखिए ये जीपीएस डाटा है। जीपीएस डाटा जब हम कोई फोटो खींचते हैं कैमरे से या मोबाइल से तो वो जीपीएस इंफॉर्मेशन ले लेता है, ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम इसका ले लेता है। इसके अलावा ऑडियो डाटा, अगर ये फोटो किसी ऑडियो क्लिप के लिए या ऑडियो टेप के लिए बनाया गया तो उसके लिए पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पर बना सकते हैं। वीडियो डाटा वीडियो के लिए बनाया गया, वीडियो के लिए इंफॉर्मेशन डाल सकते हैं। फोटोशॉप की इंफॉर्मेशन यहाँ पर हिस्ट्री वगैरह डाल सकते हैं, फोटोशॉप से आपने बारे में कि आपने किस किस तरह से इसको यूज़ किया, क्या क्या करा, सारी चीज़ें। और देखिए डीकॉम सिस्टम है, DICOM system digital imaging communication in machine, machine के अंदर जो डिजिटल इंफॉर्मेशन होती है वो सारी चीजें हम यहाँ पर डाल सकते हैं। इसके अलावा देखिए एडोब की कुछ इंफॉर्मेशन डाल सकते हैं, एडोब एक्सपीरियंस मैनेजर की कुछ इंफॉर्मेशन इसमें डाली जा सकती है। इसके अलावा देखिए इसका रॉ डाटा है, तो रॉ डाटा आपका जो भी इमेज होती है वो किसी न किसी लैंग्वेज से बनती है, किसी न किसी कोडिंग से बनती है, वो ये डाटा है। ठीक है, तो ये सारी चीजें आप इसमें फिल करके और इसको ओके कर सकते हैं, और ओके करने के बाद जो आपका फोटो होगा उस फोटो पर पूरी इंफॉर्मेशन इसमें फिल हो जाएगी। इसके अलावा देखिए इसमें अगला ऑप्शन है प्रिंट का। अगर आप अपने फोटो को या अपने डॉक्यूमेंट को प्रिंट कराना चाहते हो तो यहाँ से प्रिंट करा सकते हैं। आपके सिस्टम से कोई प्रिंटर जुड़ा होना चाहिए और आप प्रिंट पे क्लिक करके उसको प्रिंट करा सकते हैं। अब आप एक सिंगल कॉपी करना चाहते हैं तो डायरेक्ट यहाँ से प्रिंट सिंगल कॉपी कर सकते हैं और एग्जिट करेंगे तो ये पूरी फोटोशॉप एग्जिट हो जाएगी, बंद हो जाएगी। अब हम चलते हैं जो हमारा आज का काम था एडिट, तो एडिट में चलते हैं। एडिट में सबसे पहले देखो अंडू है, रीडू है और देखो टॉगल लास्ट स्टेज है। इन तीनों को मैं अभी करके दिखाता हूँ। देखो अभी ये हमारे पास बैकग्राउंड है, मैं इस बैकग्राउंड को लेयर बनाता हूँ डबल क्लिक करके। मैंने यहाँ पर देखो इसको लेयर बना दिया। अब देखो ये लेयर बना, तो अब हम अंडू करना चाहते हैं, वापस बैकग्राउंड बनाना चाहते हैं। अंडू मतलब एक स्टेप पीछे, तो हम यहाँ पर जाते हैं और देखो इसको अंडू कर सकते हैं। तो अंडू करा तो देखो एक स्टेप पीछे आ गया, ये बैकग्राउंड बन गई। और अगर आप रीडू करते हैं दोबारा से तो देखो आप एक स्टेप आगे चले जाते हैं। अगर आप अंडू रीडू दोनों टॉगल करना चाहते हैं तो देखो यहाँ से कर सकते हैं। ये देखो यहाँ पर टॉगल लास्ट स्टेज, देखो ये ऐसे, फिर दोबारा करें तो देखो टॉगल लास्ट स्टेज। अब इन दोनों में देखो ये शॉर्टकट्स भी आपको समझ में आ रहे हैं, कंट्रोल जेड से अंडू हो रहा है, शिफ्ट कंट्रोल जेड से रीडू हो रहा है और ऑल्ट कंट्रोल जेड से टॉगल हो रहा है। अगर आप ऑल्ट कंट्रोल जेड दबाते हैं, ऑल्ट कंट्रोल जेड, तो देखो बार बार टॉगल होगा, देखो ऐसे कि एक बार आगे जा रहा है, एक बार पीछे जा रहा है, समझ गए आप। तो इस तरह से आप अंडू रीडू कर सकते हैं। इसके अलावा देखो यहाँ पर फेड है, फेड क्या है वो भी आप समझ लें। फेड होता है जब आप किसी भी इमेज के ऊपर कोई फिल्टर डाल देते हैं तो उस फिल्टर को वो फेड करता है, उसके आ, मतलब उस फिल्टर की फेडिंग करता है कि कितनी परसेंट इसके ऊपर हमें फिल्टर डालना है। अब देखो मैं डाल के दिखाता हूँ। मैं पहले इसको लेयर ही बना लेता हूँ। देखो हमने लेयर बना ली और मैं फिल्टर में चलता हूँ। फिल्टर में जाने के बाद मैं डालता हूँ ब्लर और ब्लर में मैं डालता हूँ गॉसियन ब्लर। अब देखो मैंने यहाँ पर 50 पिक्सल गॉसियन ब्लर डाल दिया। अब देखो ये ब्लर हो गया। तो ये जो हमने गॉसियन ब्लर इस लेयर के ऊपर डाला है, इसको हम किसी तरीके से कम या ज्यादा नहीं कर सकते अगर एक बार हमने गॉसियन ब्लर या कोई भी फिल्टर अप्लाई कर दिया। लेकिन उसके लिए यहाँ पर देखो फेड जो ऑप्शन है उससे कम ज्यादा किया जा सकता है। फेड से क्या होगा कि इसकी ओपेसिटी कम कर सकते हैं हम। ओपेसिटी देखो, ओपेसिटी कम करेंगे देखो कम हो गया, और कम करें देखो ऐसे तो कितना कम करेंगे देखो बिल्कुल कम हो गया जीरो, तो जो गॉसियन ब्लर था वो खत्म हो गया। अब देखो यहां से आगे बढ़े तो देखो गॉसियन ब्लर इसमें आता चला जा रहा है, देख रहे हैं आप। अब देखो ये गॉसियन ब्लर हमने इतना डाला और यहां से आप मोड भी चेंज कर सकते हैं। मोड कर दिया आपने मल्टीपल, मल्टीपल करते हैं देखो ये मल्टीपल मोड हो गया। देखिए इस तरह से, यानी ब्लर और मल्टीपल मोड आप ऐसे कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। लाइटन कर सकते हैं आप, स्क्रीन कर दें स्क्रीन, तो देखो ये लाइटन हो जाएगा। देखो आप ऐसे लाइटन, तो आप इसको कम कर सकते हैं, ज्यादा कर सकते हैं। तो ये जो है गॉसियन ब्लर या कोई भी फिल्टर को आप फेड कर सकते हैं इस वाले ऑप्शन से जो मैंने आपको बताया। देखो यहां से फेड में जाकर, ठीक है, तो यही फेड के आगे लिखा आ जाएगा कि हमने कौन सा फिल्टर इसमें डाला है, उसको आप कम ज्यादा कर सकते हैं, ठीक है। अभी देखो मैं इसको अंडू कर रहा हूं, अंडू कर लेता हूं और अंडू करके हम वापस आ गए। अब देखिए यहां पर एक ऑप्शन है देखो Cut, Copy, Paste, इस तरह की चीजें, तो ये तो आप जानते होंगे लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूं। तो देखिए मैं इसको लेयर फिर से लेयर बना लेता हूं, यहाँ से डबल क्लिक करके लेयर बना ली। अब देखो क्या करते हैं, देखो यहाँ पर मैं इसका सिलेक्शन बनाता हूं और सिलेक्शन बनाने के बाद यहाँ से करता हूं देखो कट। जैसे मैं कट करूंगा देखो यहाँ से ये जो सिलेक्शन बनाया था ये कट हो गई। अब मैं पेस्ट करता हूं तो देखो ये पेस्ट हो जाएगी। देखो ये उतना एरिया कट होकर यहां से पेस्ट हो गया। अगर हम चाहते हैं कि ये एरिया कट ना हो, यहां से ये एरिया यहीं पर रहे और कॉपी होकर यहां आ जाए, तो वो सिंपल आप समझ रहे होंगे मैं अंडू कर रहा हूं अभी। और अब हम करते हैं देखो कॉपी, सिलेक्शन बना होना चाहिए कॉपी, और कॉपी करने के बाद मैं सिलेक्शन को हटा रहा हूं और अब मैं क्या कर रहा हूं यहां पर पेस्ट कर रहा हूं। देखो मैंने पेस्ट कर दिया तो देखो वो एरिया वहां पर भी और यहां पर भी आ गया। तो कट और कॉपी में आपको फर्क समझ आ गया होगा। अब हम करते हैं देखो इसमें एक ऑप्शन है कॉपी मर्ज। तो देखो कॉपी मर्ज क्या होता है, कॉपी मर्ज होता है कि अगर एक से ज्यादा लेयर हो, देखो अभी मैं करके दिखाता हूं। मैं यहाँ पर कंट्रोल टी दबा रहा हूं इसको और इसका साइज यहाँ से, तो इसका साइज मैं यहाँ से छोटा कर रहा हूँ देखो ऐसे, और मैं एक लेयर और ले लेता हूँ यहाँ पर। देखिए इसको अप्लाई करते हैं पहले, ऐसे अप्लाई किया और यहाँ पर मैं इसमें प्लेस एम्बेडेड से एक और ले लेता हूँ। देखो यहाँ पर कोई भी फोटो, मैंने ये फोटो ले लिया और देखिए इसको, तो देखो ये है स्मार्ट ऑब्जेक्ट, इसको मैं रेस्टराइज लेयर बना देता हूँ। यहाँ पर चलता हूँ, मैं कर देता हूँ रेस्टराइज लेयर। अब देखो ये लेयर बन गई। अब इसको कंट्रोल टी दबाकर मैं छोटा कर लेता हूँ, देखो यहाँ से, और छोटा करके इधर रख देता हूँ। देखो ऐसे मैंने ये रख दिया। और अब देखिए हम यहाँ पर सिलेक्शन बना लेते हैं दोनों के बीच में। देखो मैंने यहाँ पर सिलेक्शन बनाया और सिलेक्शन बनाने के बाद में अब क्या करते हैं, यहाँ पर हम करते हैं कॉपी। देखो सिंपल, अभी हम क्या करते हैं कॉपी। तो कॉपी कौन सी लेयर होगी, देखो ये जो लेयर सेलेक्ट है, ये वाली लेयर सेलेक्ट है। अगर मैं यहाँ पर कॉपी कर दूं तो ये वाली लेयर देखो कॉपी हो जाएगी। अब देखो कॉपी हो गई, कंट्रोल यहाँ पर मैंने क्या किया, कंट्रोल डी, और देखो अब हमने क्या किया, इसको पेस्ट किया। पेस्ट करेंगे तो देखो क्या कौन सी लेयर आई, देखो ये देखो वो वाली लेयर जो लेयर सेलेक्ट थी, ठीक है। इसको मैं डिलीट कर रहा हूं। अगर ये लेयर सेलेक्ट होती तो ये वाली आ जाती। देखो सेलेक्ट किया ऐसे, अब देखो मैं करता हूं कॉपी, तो देखो यहाँ पर कॉपी, और इसके बाद देखो कंट्रोल डी, और यहाँ पर मैं फिर पेस्ट करता हूं, तो देखो ये अब कौन सी लेयर आ गई, अब देखो ये वाली लेयर हो गई। अब मैं चाहता हूं कि दोनों लेयर एक साथ, एक ही सेलेक्ट चाहे एक लेयर हो, लेकिन लेयर मर्ज होकर कॉपी हो जाए, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, देखो हम क्या करेंगे, वही ऑप्शन जो मैंने आपको बताया था कि कॉपी मर्ज आप कर दीजिए, कॉपी मर्ज्ड, आपने कॉपी मर्ज किया, कंट्रोल डी प्रेस किया, अब देखो पेस्ट करें आप यहाँ पर पेस्ट, तो देखो जैसी पेस्ट करेंगे तो देखो वो ये देखो दोनों लेयर कॉपी हो गई, मर्ज होके नई लेयर में देखो आ गई, ठीक है। तो इस तरह से हम कॉपी मर्ज करते हैं, सारी लेयर मर्ज होकर कॉपी हो जाती है। बात समझ गए। अब देखो आगे चलते हैं। अब देखो इसमें क्या है, देखो यहां पर है Paste Special. Paste Special क्या चीज है वो भी समझ लें। अब देखो हम एक ही साइज के दो फोटो ले लेते हैं, एक ही साइज के। मैं इसको भी हटा रहा हूं और इसको भी हटा रहा हूं, देखो यहां से इसको डिलीट कर रहा हूं ऐसे, और अब मैं जो है यहां से इसको दोबारा से खोल लेता हूं। देखो इसको मैंने खोल लिया और इसका साइज मैं देख लेता हूं क्या है। जैसे मान लीजिए अभी ये रहने दीजिए, कंट्रोल ए दबाकर कंट्रोल सी दबाइए तो इसकी इंफॉर्मेशन हमारी क्या होगी, क्लिप बोर्ड में आ गई, ठीक है। और अब हम क्या करते हैं, देखिए न्यू फाइल ले लेते हैं। न्यू फाइल जैसी लेंगे तो देखो जो वहां पर हमने कॉपी करा था वो देखो इसकी क्लिप बोर्ड में, या देखो यहाँ पर इंफॉर्मेशन है, और देखो हम इसको क्रिएट करते हैं, उसी साइज की दूसरी फाइल बन गई, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आपको देखना होगा कि अब मैं करता हूँ, देखो यहाँ पर मैंने ये सेलेक्ट किया, देखो एरिया, ये वाला एरिया, ठीक है, चाहे मैंने ये वाला कर लिया या नीचे वाला ये एरिया कर लिया ऐसे। अब मैं इसको कॉपी करता हूं, देखो कॉपी करें, और कॉपी करने के बाद में हम क्या करते हैं, देखो यहां जाते हैं और अब क्या करते हैं, नॉर्मल पेस्ट करते हैं। पेस्ट, नॉर्मल पेस्ट करेंगे तो देखो ये सेंटर में आया, बात समझे, देखो सेंटर में आ गया। अभी हमने कॉपी कहां से किया था, देखो यहां से नीचे से। अगर हम इसको यहां से भी कॉपी कर लेते ना, देखो यहां से भी, तो भी ये सेंटर में आता। देखो अभी मैं दिखाता हूं आपको। हम क्या करते हैं, इसको कॉपी, हमने किया यहाँ पर कॉपी, और यहां जाकर हमने इसको डिलीट कर रहा हूं, और अब हम क्या कर देते हैं यहाँ पर पेस्ट। देखो जैसे हम पेस्ट करेंगे देखो सेंटर में आ गया। तो देखो हमने कॉपी किया यहाँ से सिरे से, और देखो ये आ गया यहाँ पर सेंटर में। हम चाहते हैं कि उसी जगह पर पेस्ट हो जिस जगह से कॉपी हुआ है। तो अब क्या करेंगे, देखो यहाँ से हम चलते हैं और यहाँ पर क्या करते हैं कॉपी, और हम यहाँ पर चलते हैं और जाने के बाद में देखो यहाँ करते हैं paste special, paste in place. देखो जैसे हम Paste in Place करेंगे तो उसी जगह पर प्लेस हुआ जिस जगह से कॉपी हुआ था। बात समझ गए। तो इस तरह से हम सेंटर में ना लाकर उस जगह पर भी पेस्ट कर सकते हैं जहां से हमने कॉपी किया था।
क्लियर। तो चलिए आगे चलते हैं, इसको मैं डिलीट कर रहा हूं। और देखो यहाँ पर Paste Special में और ऑप्शन है, देखो Paste without Formatting, देखो ये क्या चीज़ है, इसके बारे में समझते हैं। आप देखो इसको हम क्लोज करते हैं और यहाँ पर कंट्रोल डी प्रेस करके डी सेलेक्ट करते हैं। और अब की बार मैं कुछ टेक्स्ट लिख लेता हूँ। देखिए यहाँ पर टेक्स्ट में गए तो देखिए टेक्स्ट टूल से हमने देखिए इस तरह से हम इसमें पैराग्राफ टेक्स्ट लिखते हैं। और इसके बाद देखिए हम ऊपर चलते हैं सबसे टॉप पर, और जाने के बाद देखिए यहाँ पर, यहाँ पर हम लिखते हैं देखिए nature, N A T U R E nature, और नेचर को हम सेलेक्ट कर लेते हैं। और नेचर को सेलेक्ट करके देखिए यहाँ पर मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ। मैं यहाँ पर इसका रेड कलर कर लेता हूँ और साइज यहाँ पर बढ़ा देता हूँ। देखिए मैंने साइज कर दिया 300, मैंने इसका साइज 300 कर दिया, और ज़्यादा कर लेते हैं 400 कर देते हैं, 400। और ये जो था नीचे का इसका जो है टेक्स्ट वो हम थोड़ा सा यहाँ पर चेंज करते हैं और यहाँ पर एरियल कर देते हैं। एरियल में जाने के बाद देखो रेगुलर, और एरियल के बाद देखिए यहाँ पर रेगुलर नॉर्मल रहने दीजिए और साइज ये रहने दीजिए। इसके बाद देखिए यहाँ पर इसकी सेटिंग में थोड़ा सा मुझे तो कुछ गड़बड़ लग रहा है, देखो ऑटो कर दीजिए इसको, और हाँ और तो सब ठीक है, पैराग्राफ हाँ सब ठीक है। तो देखिए ये मेरे पास एक टेक्स्ट यहाँ पर बन के आ गया। और देखो यहाँ पर इसका देखो टेक्स्ट ये है। अब क्या करते हैं, देखो ये जो टेक्स्ट है ये नॉर्मल टेक्स्ट हमने यहाँ पर लिख दिया। अब इसकी जो फॉर्मेटिंग है, जो हमने ये फॉर्मेटिंग की है, यही फॉर्मेटिंग हम वहां पर चाहते हैं दूसरे किसी टेक्स्ट में। तो चलिए हम क्या करते हैं, हम एक नई फाइल बना लेते हैं। पहले मैं सबसे पहले इसको इसी के बराबर फाइल बना लेता हूँ, कंट्रोल ए कंट्रोल सी, और यहाँ चलते हैं न्यू में। न्यू में जाने के बाद देखिए यहाँ से क्रिएट करते हैं। तो इसका थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं। मैं यहाँ से कलर चेंज कर रहा हूँ और मैंने जो है कलर ये कर दिया, ये वाला कलर, और जो है मैंने बैक स्पेस ये देखो कलर कर दिया। हाँ, यहाँ पर चलते हैं और देखो कंट्रोल डी इसको प्रेस करते हैं डी सेलेक्ट करने के लिए, और इसको डबल क्लिक करके जो है यहाँ से आप जो है कॉपी करते हैं इसे कॉपी, यहाँ सेलेक्ट किया और हमने क्या किया देखो यहाँ से कॉपी, और कॉपी करने के बाद देखो ये हम चलते हैं यहाँ पर, और जाने के बाद देखो टेक्स्ट को हम यहाँ से ऐसे देखो ये इस तरह से लेते हैं, और अब हम करते हैं पेस्ट। यहाँ पर देखो अगर हम नॉर्मल पेस्ट करते हैं, नॉर्मल पेस्ट, तो देखो ये ऐसे ही आ गया, समझ गए, ये जैसा वहां पर लिखा हुआ था वैसे ही आ गया। और अगर हम करते हैं यहाँ पर देखो Paste Special में जाकर Paste without Formatting, तो जैसे ही विदाउट फॉर्मेटिंग करेंगे तो बिना फॉर्मेटिंग के देखिए यहाँ पर आएगा। जो फॉन्ट और जो चीजें हमारी पहले से ऑलरेडी डिसाइड थी, देखो फायर नाइट और देखो रेगुलर 400 पिक्सल जो साइज हमारा डिसाइड था वही साइज देखो यहाँ पर अप्लाई हो गया, यानी वो वाला फॉर्मेट नहीं आया। बात समझ गए? तो ये है Paste without Formatting. और इसके अलावा देखो इसमें पेस्ट में दो चीजें और हैं, देखो यहाँ पर है Paste Into और दूसरा है Paste Outside. इन दोनों को और करके देखते हैं क्या होता है। तो चलिए मैं इसको क्या करता हूँ, देखो यहाँ से इसको मैं क्लोज कर रहा हूँ और इसको मैं डिलीट करता हूँ यहाँ से।
अब देखिए मैं इसको कंट्रोल जीरो दबाकर बड़ा कर लेता हूँ। तो अब हम यहाँ पर कोई सिलेक्शन बना लेते हैं। तो देखिए हमने एलिप्स टूल लिया और एलिप्स टूल से हम यहाँ पर सिलेक्शन बना लेते हैं। देखिए, और मैंने ये सिलेक्शन बना लिया। और अब मैं क्या करता हूँ, देखो यहाँ से कॉपी करता हूँ, कॉपी, और नई फाइल ले लेता हूँ कोई न्यू फाइल। और न्यू फाइल का जो है साइज हम यहाँ से ये वाला साइज ले लेते हैं और जो पहला साइज था देखो ये ले लिया हमने। तो देखो यहाँ पर ऑप्शन है Paste Into और देखो Paste Outside, ये दोनों को ऑप्शन सिलेक्शन बनाने के बाद ही काम करेंगे। ये मास्क बना देते हैं, लेयर मास्क। तो देखो वो कैसे काम करते हैं देखते हैं। तो देखो यहाँ पर हम क्या करते हैं, सिलेक्शन बना लेते हैं। मैंने ये सिलेक्शन बनाया देखो ऐसे, और सिलेक्शन बनाने के बाद देखो अब मैं क्या करता हूँ, इस सिलेक्शन के अंदर मैं चाहता हूँ कि वो जो मैंने कॉपी किया है वो इस सिलेक्शन के अंदर ही आए। बात समझ रहे हैं, इस सिलेक्शन के अंदर ही आए। तो अब क्या करेंगे, देखो यहाँ पर जो हमने कॉपी किया है ये तो कॉपी कर लिया, या एक काम करते हैं यहाँ से स्क्वायर में कॉपी करके लाते हैं, फिर वहां एलिप्स में डालेंगे जिससे कि आपको पता चल जाए। तो मैं स्क्वायर यहाँ पे सिलेक्शन बनाता हूँ। देखो मैं यहाँ पर ऐसे स्क्वायर सिलेक्शन बना लेता हूँ और अब मैं कॉपी करता हूँ। देखो यहाँ पर मैं कॉपी करता हूँ, कॉपी, और यहाँ चलते हैं और यहाँ पे बना हुआ देखो एलिप्स सिलेक्शन। अब मैं क्या करता हूँ, देखो यहाँ पर मैं करता हूँ देखो Paste Into, मैंने किया यहाँ पर Paste Into. जैसे ही मैं Paste Into करूंगा तो देखो क्या हुआ, देखो मास्क बन गया और देखो ये जो है इसके अंदर आ गया, जो सिलेक्शन बनाया हुआ था वो उसके मास्क के अंदर यहाँ पर आ गया। ठीक है, अब हम करते हैं Paste Outside. जब Paste Outside करते हैं तो उसमें क्या होता है, देखो उसमें क्या होता है, ये बाहर बाहर आएगा, अंदर नहीं आएगा। तो मैं इसको डिलीट करता हूं या अंडू कर लेता हूं, कंट्रोल जेड अंडू करके सिलेक्शन भी बचा रह जाएगा। और देखिए अब की बार क्या करते हैं, यहाँ पर पेस्ट जाते हैं, पेस्ट और पेस्ट पेस्ट करते हैं आउटसाइड। जैसे ही आउटसाइड पेस्ट करेंगे तो देखो उस जगह में मास्क हो गया और आउटसाइड देखो बाहर बाहर आ रहा है। देखो बात समझे, तो ये हो गया पेस्ट करने का तरीका, Paste Into या Paste Outside. बात समझे। अब देखो अगला ऑप्शन देखते हैं। अगला ऑप्शन है देखो Clear. तो Clear क्या है, देखो अभी Clear में आप जैसे डिलीट का बटन काम करता है ना सिलेक्शन बनाने के बाद, वैसे ही Clear काम करेगा। मैं भी आपको दिखाता हूं। देखो देखो इसको मैं क्लोज कर रहा हूं। देखो ये सिलेक्शन बना हुआ है। अब हम इसकी लेयर बना लेते हैं, डबल क्लिक करके लेयर बना ली और देखो हम डिलीट करते हैं। जैसे डिलीट करेंगे तो वो एरिया डिलीट होगा जो एरिया सिलेक्शन के अंदर है। अब देखो मैं इसको अंडू कर रहा हूं, कंट्रोल जेड, और हम अगर यहां से Clear करें तो सेम वही काम होगा। देखो Clear करने पे क्या होगा, वही काम होगा, यहां से वो एरिया डिलीट हो जाएगा जो एरिया सिलेक्शन के अंदर है। तो देखो Clear सिर्फ सिलेक्शन के अंदर के पिक्सल्स को Clear करता है, लेकिन डिलीट तो और भी कई जगहों पे काम आता है। ठीक है, तो Clear और डिलीट में दोनों में फर्क है थोड़ा सा, ये आप समझ लें। इसके अलावा देखो सर्च ऑप्शन क्या है, तो देखो सर्च क्या है, मैं आपको सर्च बताता हूँ। देखिए यहाँ पर जैसे मान लीजिए ये मुझे Clear करना है, ठीक है, तो मुझे अभी Clear का नहीं पता कहां पर है, तो मैं क्या करूंगा, सर्च करूंगा। देखो ये कंट्रोल एफ दबाकर सर्च करूंगा। सर्च करने के बाद देखो यहां पर लिखूंगा Clear, मैं ऐसे लिखूंगा Clear, तो देखो ये Clear का यहां पर देखो आ जाएगा। देखो देखो Clear आ गया एडिट, देखो यहाँ पर Clear, जैसे हम क्लियर करेंगे तो Clear हो जाएगा। ऐसे ही आप कुछ भी सर्च कर सकते हैं, कंट्रोल एफ दबाएं और आप पेन टूल सर्च करना चाहें तो देखो पेन टूल, आप पेन टूल सर्च करें तो देखो पेन टूल आ गया, देखो पेन टूल सेलेक्ट हो जाएगा, देखो हो गया सेलेक्ट पेन टूल। आप मूव टूल करना चाहते हैं तो कंट्रोल एफ मूव टूल। आपको अगर कुछ नहीं पता है तो आप यहीं से सब कुछ ले सकते हैं। मूव टूल, तो देखो मूव टूल ले लें आप, तो देखो मूव टूल आ गया। बात समझ गए। ऐसी कोई भी ऑप्शन कहीं पर भी हो आप उसमें जा सकते हैं। जैसे गॉसियन ब्लर डालना है आपने कंट्रोल एफ, तो आप डाल दीजिए। देखिए गॉसियन ब्लर, तो देखो गॉसियन ब्लर आ गया। अब गॉसियन ब्लर आप डालेंगे, देखो गॉसियन ब्लर पड़ गया। तो आपको कहीं ढूँढने की जरूरत नहीं है, कंट्रोल एफ से आप यहां पर सर्च से कुछ भी सर्च कर सकते हैं। क्लियर। और देखो अगले ऑप्शन है Check Spelling और Find and Replace Text. तो देखो Check Spelling क्या है, स्पेलिंग चेक करेगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ स्पेलिंग कैसे चेक होगी। तो क्या करते हैं, इसको मैं कंट्रोल डी प्रेस कर रहा हूँ। तो यहाँ पर हम एक नई फाइल ले लेते हैं, न्यू फाइल, और न्यू फाइल हमने यहाँ से क्रिएट कर ली। देखो नई फाइल हमारे पास आ गई। अब क्या करते हैं, देखो यहाँ पर हम टेक्स्ट लिखते हैं, कोई भी टेक्स्ट। अब मैंने देखो यहाँ पर ये टेक्स्ट लिखा, देखो मैं यहाँ पर टेक्स्ट लिया और देखो ड्रैग किया ऐसे। ड्रैग करने के बाद देखो यहाँ पर टेक्स्ट आ गया। अब यहाँ पर समझ लो सबसे पहले एरियल ले लो इसको, और यहाँ पर एरियल लेने के बाद साइज आप हंड्रेड कर दो इसका, और यहाँ पर आप जाओ और जाने के बाद देखो ये जो है इसका साइज ऑटो करो। तो देखो ये हमारे पास अभी फोर हंड्रेड ही है, तो हंड्रेड कर दो, यहाँ से कर दो हंड्रेड, हंड्रेड हो गया। अब यहाँ पर आप देखिए कुछ लिखा हुआ है, ये लॉरम इप्सम ये सब लिखा हुआ है, लेकिन आप अपनी मर्जी से कुछ लिखना चाहते हैं कुछ, तो आप यहाँ पर कुछ चीजें लिखें और उनको गलत करेंगे, ठीक है। तो देखिए मैं इसको यहाँ रखता हूँ, देखिए नीचे, और इसका साइज जो है मैं यहाँ पे ब्लैक कर दे रहा हूँ, ब्लैक साइज कर दे रहा हूँ। और देखिए यहाँ पर हमने लॉरम इप्सम की जगह हम क्या करते हैं, देखो हम लिखते हैं कंप्यूटर, कंप्यूटर, और कंप्यूटर हमने लिखा इज एन, अब इलेक्ट्रॉनिक को गलत करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक है ना, तो अब डबल ही कर देते हैं इलेक्ट्रॉनिक। अब देखो यहाँ पर आए और हम करते हैं मशीन, ऐसे ऐसे कर देते हैं मशीन, ऐसे मशीन कर देते हैं। अब मैं इतना ही रहने देता हूँ इसको और सबको यहाँ से डिलीट कर रहा हूँ, ठीक है। अब इसमें ही मैं स्पेलिंग चेक करता हूँ कि ये सही है गलत। तो सेलेक्ट किया यहाँ पर ऐसे, और हम यहाँ चलते हैं और हम करते हैं Check Spelling. जैसे Check Spelling करेंगे तो देखो यहाँ पर बता रहा है कि आपने इलेक्ट्रॉनिक की स्पेलिंग लिखी है वो गलत है, और देखो ये सही है, चेंज टू ये सही है। लेकिन इसके अलावा ये सजेशन भी दे रहा है बहुत सारे कि आपको और कोई चाहिए इसमें से तो और भी कोई ले सकते हैं, आप देख लीजिए कौन सी सही है। तो ये इलेक्ट्रॉनिक ही सही है, हम करते हैं जी इलेक्ट्रॉनिक चेंज कर दो। अब देखो मशीन के बारे में भी बता रहा है कि मशीन जो है ये स्पेलिंग आपने डबल एन कर दी, यहाँ पर सिंगल एन है, और नीचे भी बता रहा है कि अगर मैसीनेट करना है, मैसीनेबल करना है, क्या है, आप क्या करना चाह रहे थे, तो हम मशीन ही लिखना चाह रहे थे, तो इसने मशीन को भी बता दिया। तो ये ओके हो, ओके हो गया। देखो स्पेलिंग चेक हो गई, ठीक है। अब देखिए दूसरा ऑप्शन है फाइंड एंड रिप्लेस। यहाँ पर फाइंड एंड रिप्लेस, अब हम क्या करते हैं, देखो फाइंड करते हैं, हम यहाँ पर फाइंड करते हैं कंप्यूटर, कंप्यूटर फाइंड करते हैं, फाइंड, और देखिए अब चेंज क्या करना है, पहले तो फाइंड करें। तो देखो यहाँ पर कोई कंप्यूटर नहीं मिल रहा उसको, तो हमें सेलेक्ट करना था पहले, देखो यहाँ पर रखना था इसको ऐसे, और तब फाइंड करना था। तो अब की बार हम फाइंड करते हैं कंप्यूटर फाइंड, तो देखो ये हो गया। ये पहले हमें कर्सर को पहले रखना था तभी ये फाइंड करेगा, ठीक है, हमने लास्ट में रखा हुआ था, तो कंप्यूटर फाइंड कर लिया। अब हम चेंज क्या करना चाह रहे हैं, हम कर रहे हैं यहाँ पर लैपटॉप, भाई लैपटॉप कर दे, तो लैपटॉप हमने कर दिया लैपटॉप। और आप क्या करते हैं, चेंज कर दे, तो देखो कंप्यूटर की जगह लैपटॉप हो गया, डन। तो देखो आप ऐसे चेंज भी कर सकते हैं, यानी कंप्यूटर की जगह लैपटॉप, लैपटॉप की जगह कंप्यूटर, जो भी चेंज करना चाहें वो तो अपनी मर्जी से आप चेंज कर सकते हैं, स्पेलिंग चेक कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो गाइज इस ट्यूटोरियल में इतना ही रहने देते हैं, काफी लंबा ट्यूटोरियल हो गया। और आगे अगले ट्यूटोरियल्स में हम इस एडिट के आगे चलेंगे, आगे देखेंगे कहाँ तक हम कवर करेंगे। तो इस ट्यूटोरियल में बस इतना ही। कैसा लगा आपको ट्यूटोरियल? अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, और गाइज अगर कुछ कहना है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। गाइज अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको हमारे नोटिफिकेशंस मिलते रहें। गाइज मेरा एक दूसरा चैनल भी है वे टू लाइफ, उसको भी आप देख सकते हैं, वहां पर मैं घूमने फिरने की वीडियोस बनाता हूँ। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.